नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel government job preparation पर। दोस्तों यहाँ पर एक इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर। यहाँ पर दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की। जैसा कि आप लोगों को पता है पता है कि लखनऊ खंडपीठ का निर्णय आ ही चुका था और चालीस पैंतालीस के पक्ष में जो निर्णय था और इस निर्णय पर यहाँ पर अभी तक सरकार ने कोई अपना स्टैंड भी क्लियर नहीं किया है। वो उसने ये भी नहीं बताया कि वो कब तक डबल बेंच में जा रही है या फिर रिज़ल्ट को लेकर प्रोसेस में है, तो ऐसा कुछ अभी सरकार के द्वारा नहीं बताया गया है। और अभी कल की अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों इलाहाबाद हाईकोर्ट जो कि 19 मार्च तक यहाँ पर स्टे लगा हुआ था चालीस पैंतालीस को लेकर, कटाप को लेकर रिजल्ट का स्टे, तो उस रिजल्ट के आगे उसकी सुनवाई नहीं हो पाई थी, तो वो वहाँ पर कल डिसीजन इलाहाबाद हाईकोर्ट के द्वारा दे दिया गया है और चालीस पैंतालीस के पक्ष में लेकर वहाँ पर स्टे को हटा दिया गया है और रिजल्ट को घोषित करने की बात की गई है। तो ये दोस्तों इलाहाबाद हाईकोर्ट की अपडेट है जो कि कल यहाँ पर डिसीजन लिया गया था। फिर भी अभी तक सरकार ने यहाँ पर अपना कोई स्टैंड क्लियर नहीं किया है। उसने ये भी नहीं बताया कि वो रिजल्ट को लेकर प्रोसेस में है या आप वो डबल बेंच जा रही है या फिर इसके आगे की क्या कार्रवाई है। तो दोस्तों अगर इन सारी चीज़ों के बारे में कोई भी अपडेट मिलता है तो दोस्तों मैं आप लोगों को जल्द ही उसके बारे में इन्फॉर्मेशन जरूर दूंगा। आप लोग हमारे साथ जुड़े रहें। यहाँ पर शिक्षक भर्ती से संबंधित जो इन्फॉर्मेशन हैं, जो भी हमें जानकारी मिलेंगी, वो सारी जानकारी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने की पूरी कोशिश करूँगा। और यहाँ पर एक और खबर निकल कर आ रही है कि कुछ छात्र, कुछ लोग यहाँ पर जो है पीएनपी पर दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर पीएनपी कार्यालय में जाने की आज आज यहाँ पर जाने की बात कर रहे हैं कि रिज़ल्ट को जल्द घोषित किया जाए, क्योंकि अगर आप यहाँ पर स्टे भी हटा दिया गया है और फैसला भी आ चुका है तो किस कारण से यहाँ पर रिज़ल्ट रुका है, सरकार अपना स्टैंड क्लियर करे, सरकार क्या करना चाहती है, इन सारी चीज़ों को लेकर यहाँ पर कुछ जो छात्र लोग हैं, कुछ लोग हैं, वो यहाँ पर पीएनपी पर दबाव बनाने की कोशिश करने के लिए यहाँ पर पीएनपी कार्यालय की तरफ कदम बढ़ा रहे हैं। तो दोस्तों जैसी ही मुझे इसके संबंधित कोई जानकारी मिलती है तो मैं आप लोगों के साथ शेयर जरूर करूंगा। तो एक इन्फॉर्मेशन थी कि यहाँ पर लोग पीएनपी कार्य पीएनपी पर दबाव बना रहे हैं रिजल्ट को घोषित करने के लिए, और पीएनपी यहाँ पर थोड़ा सा प्रेशर में भी है और लोग जाकर वहाँ पर बात भी करेंगे इस चीज़ को लेकर और सरकार को अपना स्टैंड क्लियर करने की भी बात करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर जो भी इससे संबंधित अपडेट या न्यूज़ इन्फॉर्मेशन मुझे मिलती है मैं आप लोगों के साथ जरूर शेयर करूँगा। तो इस समय के लिए बस इतना ही। अगर कोई आगे एक अपडेट मिलती है तो मैं आप लोगों को जरूर इन्फॉर्म करूँगा। तो मिलते हैं नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।